तो आज मैं आपके लिए Gur ka Sharbat की रेसिपी लेके आई हूँ। तो यहाँ पे मैंने तीन से चार चम्मच गुड़ लिया है, इसको मैंने हाथों से इस तरीके से क्रश कर लिया है। और अब एक ग्राइंडर ले लेंगे और उसमें इस गुड़ के पाउडर को डाल देते हैं। और अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो इसकी मात्रा बढ़ा सकते हैं। और अब मैंने खूब सारे पुदीने के पत्ते डाले हैं इसमें और तीन से चार चम्मच नींबू का रस डालेंगे और इसके साथ ही थोड़ा सा काला नमक डालेंगे और थोड़ा सा सफ़ेद नमक डाला है मैंने इसमें। थोड़ा सा मैंने इसमें चाट मसाला भी डाला है ताकि इसका टेस्ट और भी अच्छा आए। और अब आधा कप पानी डालेंगे इसमें और सारी चीज़ों को ना अच्छे से ब्लेंड कर लेना है, अच्छे से पीस लेना है। तो अब देखिए मैंने ये सारी चीज़ों को अच्छे से पीस लिया है। ये देखिए कितना बढ़िया इसमें कलर आया है पुदीने की वजह से। तो अब हम इसे एक ग्लास में सर्व कर लेंगे। तो पहले इसमें आइस क्यूब डालने हैं और अब जो मिक्सचर हमने गुड़ का तैयार किया था वो डाल दीजिए और ठंडा ठंडा पानी डाल देंगे। और अब इसको मैं एक बारी मिक्स कर देती हूँ अच्छे से। और मिक्स करने के बाद हम इसको पुदीने के पत्ते से गार्निश कर देंगे। तो ये लीजिए हमारा Gur ka Sharbat तैयार है। वो भी कितना बढ़िया लग रहा है ना, पुदीने की वजह से इसका कलर कितना अच्छा आया है। अगर आप पुदीने के पत्ते कम डालेंगे ना तो इसका कलर ऐसा नहीं आएगा, चेंज हो जाएगा उसका कलर। और ये ना सच में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार हुआ था। तो आप इस तरीके से एक बार ज़रूर से बना के देखना इन गर्मियों में, ये आपको लू से बचाएगा और बहुत ही फ़ायदेमंद रहता है बच्चों के लिए, बड़ों के लिए। आपके घर में सभी लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। बहुत ज़्यादा टाइम इसमें नहीं लगता है, सिर्फ आप दो से तीन मिनट में ही इसको बना के तैयार कर लेंगे। मेरे तरीके से Gur ka Sharbat बना के ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।